गुड मॉर्निंग एब्रिबडी आप लोगों को आज मैं अपनी साइट पर कैसे टुटोरियल को आपको लॉग इन करना है चैसों से पढ़ना है इसके वारें बताने जारा हूँ वारें आपको सबसे पहले या तो वाट्सप ग्रुप पर जो लिंग दिया गया है उस लिंक के थरो अपनी साइट को बिजिस्ट करना है या पिर आप अपने मॉबाइल में जो भी ब्रावजर हो उसकी मदद से अपनी साइट को ऐपन करेंगे तो browser अभी लोगों पता होगा या तो UC browser होगा या Chrome होगा या Firefox होगा आपको मोबाइल में जो भी browser है उसका आप उप्योग करिएगा कोई भी browser हो ब्राउजर को उपन कर लेंगे, तो इस समय मेरे में आप देख रहे हैं गे, यहां पर Firefox को उपन कर रहा हूँ, जैसे मेरे इस टैब पर कुछ और खुला हुआ है, मुझे नये टैब में कोलना है, तो आप इदर जो आपको यह दिख रहा है, जहां पर 44 लिखा हुआ दिख रह करेंगे, यहां पर आपको क्या करना है, जो एड्रस बार है, इस समय जहां पर करसर आपको दिखाई दे रहा होगा, इस दिखे पर आपको टाइप करना है, LICL.IN ठीक है, उसके बाद आप सार्च के लिए क्लिक कर देंगे, यहां पर Google के सामने LICL.IN लिखके आ रहा है, उस अपने साइट को लिख लें, LICL.IN लिखके आ रहा है, उसको आप सार्च कर लेंगे, उस पर क्लिक किया हमने, वरसे हमारा यह उपन होके आजागा, ठीक है, अब यहां पर आप कहां से अपने टुटोरियूल को लोगिन करेंगे, आपको एक तो लोगिन दिख रहा है, उस लोगिन जब आप रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, अभी कुछ दिन बाद आप लोगों के लिए भी स्टार्ट हो जाएगा, तो आपना स्टेटस देख सकते हैं, आपका कोर्स कौन सा है, आपका नाम प्रॉपरली उसमें डला हुआ है, कि नी डला हुआ है, वतलब जो रजि लिए अलग तरीके की इन्फर्मिशन उनको बननी होती है, तो फिलाल यह आपको नहीं लोगिन करना है, क्योंकि इसके आपको आविशकता नहीं है, आपको क्या करना है, और सबस्टेव जाना है, यह जो तीन लाइने दिख रही है, राइट कोर्नर में, दाई तरफ, मोबा About Us, Courses, Student John, Franchise, Tutorials अभी फिलाल हमें Tutorial पढ़ने हैं तो आप Tutorial पर क्लिक करेंगे Tutorials पर जैसे क्लिक करते हैं तो Tutorials वाला हमारा पेज उपन होके आ जागे जिसमें हमें Login के लिए एक Form दिखाई दीगा जिसमें हमें User ID डालना है, Password डालना है और हम अपने Tutorials में Login कर जाएंगे अपने Account के तरू अब यहां पर कुछ लोग मैंने पहले एक Tile User Account दिया था कुछ लोगों को तो उनका यह कहना था कि सर इसमें Computer Fundamental से लिटीडी घाली आ रहा है बागी सब में Not Available दिखा रहा है तो उसका एक रीजन है आप लोग जब इसे Computer Fundamental को Complete कर लेंगे आपका एक टेस्ट लोगा मैं Computer Fundamental को जब वह सारी चीज़ें Complete हो जाएंगे उसके बाद आपका वह भी पोर्षन इसी ID से खुलने लगेगा आगे लेकिन जब तक आप Study नहीं करेंगे तब तक वह Algae का portion आपको Open नहीं होगा तो आपको सबसे पहले क्या करना है आपको properly study करना है Login करने के बाद और उसके बाद आप उसका टेस्ट होगा उसे आपको देना है और टेस्ट जब आपका Complete हो जाएगा तो उसके बाद मैं आपको लिए आगे का आपका वैब साइड पर ही है आपको आपको आ आपको मैं बता दूँ आपको मोबाइल पर मैसेज गया होगा मैंने जब यूजर अकाउंट आपके create किये थे तो आप लोगों को वैब साइट से मैसेज गया होगा और अगर जिन लोगों को मैसेज बाइचांस नहीं मिला है और एक और चीज आपको मैसेज उनी नंबर पर गया होगा जिन जो नंबर आपने WhatsApp पर हमसे contact किया जिन नंबर से क्योंकि उनी नंबर का यूज किया है मैंने वापर यूजर अकाउंट के लिए तो आप उनी नंबर पर देखेगा मैसेज आये होगा अगर जिन के पास नहीं आया किसी कारण बस तो वो लोग मुझे WhatsApp पर ब करना है और वहाँ पर आप बोल देंगे सर मेरा यूजर आइडी और पासवर्ड अभी तक मुझे नहीं मिला है तो मैं आपको उस नंबर पर सेंग कर दूँगा तो ये तो आपका यूजर आइडी और पासवर्ड की बात होगी अब आप लोग इन कैसे करेंगे यहाँ पर म यूजर आइडी जालने के बाद मैंने यहाँ पर पासवर्ड इंटर किया अमूमन सभी लोगों का पासवर्ड लगवग सेम है बट ठोड़ा सा डिफरेंट है प्रत एक विक्तिक है क्यों भी एक जैसा नहीं रख सकते हैं तो डिफरेंट है और यूजर आइडी तो बिल्क पा रहे हैं आपका यूजर आइकाउंट लॉग इन हो गया है यहाँ पर आपका नाम डला हुआ है जैसे यह लड़का है आजयपाल वैलकम अजयपाल लिखा हुआ है और दूसरा आपका टुटोरियल खुला हुआ है देख सकते हैं कंप्यूटर फंडमेंटल यहाँ पर द सीखा है जो आपको लिखाया गया है क्योंकि लिखाना का मतलब है आप यहां पर पढ़ेंगे तो आापको खुरी समझ्में आ जाएगा लिखाने का मतलब है एक पुरा किताब fundamental से बना दो तो वो चीज़ नहीं है आप यहां पर पढ़ेंगे और especially यहां पर चित figure बगएर भी दिये गए हैं images के तो भी है कुछ आपको समझ में आएगा वो चीज़ें ऐसी हैं जो हम ऐसे ही बता देते हैं जिसे हमने बोला BCR ऐसा होता है अब आप images जितना कर पाएंगे उतना ही तो कर पाएंगे आप यहां पर क्या होगा आपके सामने image होगी आप easily उससे समझ पाएंगे कि हाँ भई यह चीज यह होती है अब जैसे आप देख सकते हैं आपर मैंने system की चार images डाल लखी है आप जूम करके देखींगे अलग अलग चीजां आपको दिखाई देखींगे यहाप पर क्या क्या चीजा है बेसिक चीजे जो fundamental ना सामने दिखाई दी है वह चीजे दिखाई गी है क्या क्या चीजा हमारे पास होती है उसके आफ दूसरा फिगार है जिसमें सी Cambridge के अंदर क्या क्या चीजा हुती है कौनकों से hardware पार्ट होते हैं वो दिखायें याğa है your power supply system सीटेल में दिखाया ञाया है। hace w wrinkles सकते हैं कॉन- माय भी स्चाहरें कमें जनी धुद्ध यह उसके बाद यहां सीघ्यार कीदा डिशार संट कैसे काम करता से एगㄹ संवकू करेंगी तो आप समय नेकस्फिट कराईगा है। για सेकष्ञाइब counter प्रॉब्लम हो सकती है सर यह तो इंग्लीज में पूरा है तो डॉंट वरी आप लोगों के लिए मैंने इसके लिए भी विवस्ता कर सकती है आप दुनिया की कोई भी लैंग्वेज जो भी ओट्राइल लैंग्वेज उसमें इस पूरे टुटोरियल को आप चेंज कर सकते हैं कि दिखाए जेघे रहा हूँ स्लेक्ट लेंग्वेज लिख विखे आ हुझे हुझे अरह destruction पर एक वी जैसा बना हों दिखा रहा है वस वी पर आप खिलीक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर आप्लेंग्वीज जैसे ही आपर मैंने language select कर ली हिंदी मुझे हिंदी में पढ़ना है मुझे English नहीं समझ में आ रही है तो मैं हिंदी को select कर लूँगा अब हिंदी पर जैसे ही आप सलेक्ट करेंगे थोड़ी दिर में आपका account में पूरी चीजे हैं आपके account में आपकी site है पूरी को पूरी कर आए नहीं हमें हिंदी में नहीं समझ में आ रहा है कुछ चीज है तो आप इंग्लिस में वापस से कर लेंगे वहां से आप देख सकते हैं ठीक है यहां पर फिर से एक बार change करने के बाद आपको कोई problem ही है बस आप अगला करते जाईएगा आपको अगला भी अपने आप ने कितना properly work किया है आपने कितना properly पढ़ा है बहुत ही easy है आराम से कभी भी पढ़ सकते हैं आप चाहें लेटे हैं बैटे हैं यहां classroom भाला कोई problem नहीं है तो इसमें एक और चीज है आपको जब English में करना है तो आप क्या करेंगे दो यहां पर ऊपर ही Google translate to Hindi लिखा हुआ है उसके आगे लिखा है so original आप so original पर जैसे क्लिक करेंगे तो हमारी man language है जिसमें यह web page बनाया गया है उसमें हमारा translate हो जाएगा data यह English में बनाया गया है तो English में translate हो गया अब फिर से आपको लग रहा है कि नहीं मुझे फिर से Hindi में पढ़ना है तो बस यहां पर वही बटन जहां पर आपको लिखा था so original उसके सामने लिखे आगा है translate तो translate पर फिर से हिंदी में translate हो जाएगा तो इस तरीके से आप translate कर सकते हैं उसे फिर से देख सकते हैं फिर से original में कर सकते हैं यह चीजिए आपके पेंट करेंगी तो आप इस तरीके से इस tutorial को पूरा end तक पढ़ आए गया है figures भी हैं और भी कोई सारी आपको facility हैं इसमें तो आप उनसे आप समझ सकते हैं आपको कुछ link भी दिये गया है जिसे आप और externalis गयन कर सकें चीजों के बारे में जैसे कुछ जगह पर आप दिखेंगे इसमें जैसे IBM यहापर लिखा हुआ है आपको नहीं पता IBM क्या होता है जैसे आप क्लिक करेंगे तो उसका full form यहाँ पर आजाएगा अपने आपसे तो ऐसे बहुत सारी facilities हैं जिसमें आपको problem होती है अगर किसी भी चीज की कोई problem आ रही है आपको पढ़ते समय तो आप हमसे consult कर सकते हैं इसमें यह problem है तो उसको sort out करने की कोशिस करें जैसे यहाँ पर INIAC लिखा हुआ है जैसे आप INIAC पर क्लिक करेंगे तुरंट से आपको देख जाएगा उसका full form का है इडवैक पर क्लिक करेंगे यूनिवैक पर क्लिक करेंगे तुरंट से इन चीजों के full form देख जाएगे आपको बहुत ही अच्छे तरीके समझाया गया अब बस काम आपका इतना है कि आपको इसे प्रॉपर ली रीड करना है आपको अपने टाइम कर सही उप्योग करना है आप प्रॉपर में पड़ेंगे तो आप बहुत कुछ कीएंगे कोई भी एक्जाम फिर आपके लिए कोई भी ऐसा एक्जाम नहीं रहेगा जिसको आप कि इसके रूफ ना कर पाएं, ऐसा कोई भी एक्जाम आपके लिए नहीं रहेगा, तो इस लाइग नेक्स प्लिक किया, यहां पर हमारा फिर्ट से आ गया, आप यहां पर क्लॉक, स्पीज बगारा बहुत सारी चीजन दी गही है, आप उनको दीख सकते हैं, इससे हमें कैसे के लिए करते हैं, आप कैसे के पास पहुंच जाएंगे, तो इस तरीके के आप इन सारी चीजों को पढ़िएगा अच्छे से, कोई प्रब्लम आती है, तो हमें बताइएगा, थैंक्यू, और किसी भी तरीके की कोई प्रब्लम हो, आप हमें वाट्सअप करिएगा, या झाल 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